बिसम्म लए रख्मार रहीम, हम आज module 20 को discuss करेंगे, module 20 है, reporting errors के लिए एक हम example discuss करेंगे, previously हमने देखा था के error report करने के लिए, Windows certain APIs provide करती है, जिसमें एक function था, get last error, और एक और function था, format message, अब हम देखते हैं, इन दोनों को हम कैसे use करके, किसी भी किसम के error को report कर सकते हैं, उसके लिए हम एक generic सा एक function बना लेंगे, और वो function हम आगे भी use कर सकेंगे, जहां कहीं भी हमें error report करने की जरूरत होगी, उस function को हम call क कर सकते हैं, आगे जाने से पहले हम, क्योंके code लिखनी है, तो code के लिए कुछ हमें header files वगरा की जूद पड़ेगी, क्योंके Windows जो है, वो कही सारे prototypes को use करती है, कही सारे data types को use करती है, कही सारे functions को, APIs को use करती है, तो उन सारों की prototypes मुखलिफ header files के अंदर पड़े होती हैं, ज कहीं कहीं हमें कुछ और APIs की और prototypes की और data types की भी जूद पड़ती है, कुछ और header files को हमें include करना पड़ता है, तो यहां पे हमने दो header files बनाई हैं, एक environment.h और एक everything.h, और इन header files को हम आगे अपने जो भी program बनाएंगे, उस program के अंदर include कर सकते हैं, add करके, project के अंदर add करके हम include कर सकते हैं, तो हमें मजीद कोई और header file जो है, वो add करने की कहीं भी जूरूत नहीं पड़ेगी, तो इन दोनों header files को समझ लेते हैं, और उसके बाद फिर हम आगे अपने error reporting की तरफ चलते हैं, environment.h जो है, उसके अंदर कुछ macros है, environment वाले macros है, for example, unicode का macro है, और जो windows version है, उससे relevant कुछ macro है, जबके everything.h के अंदर हर किसम की header file हमने include कर ली है, जो header files हमें required होती हैं, आम तर पर एक typical windows का program बनाने के लिए, वो सारी header files जो है, everything.h के अंदर हमने include कर लिए हैं, तो environment जो है, उसके अंदर environment के लिए, जो macros required है, वो set किये हैं और जबके everything.h के अंदर header files है, इसकी कुछ code देखते हैं, environment.h के अंदर यहां पर just वो initially यह चेक करता है कि windows जो use हो रही है, उसका क्या version है, और जो भी उसका version है, उसके accordingly यह एक value define कर रहा है, एक macro define कर रहा है, win32, winante, और उसको एक value assign कर रहा है, और इसको हम आगे कहीं चलके, आगे मुखले programs के अंदर इस चीज़ का इस्तमाल करेंगे, कि अगर anti की support शामिल है तो यहां पे हम एक flag set कर रहे हैं, एक macro set कर रहे हैं और उसको हम आगे कहीं use कर सकेंगे, इसके लावा, यहां पे आप देख सकते हैं, कि environment के अंदर ही, unicode का जो macro है, उसको define किया जा रहा है, जो underscore unicode है, अगर वो देखेगा कि आपने अपनी settings के अंदर unicode define किया हुआ है, जो unicode without underscore है, यह settings के अंदर आपको specify करना पड़ा है, compiler की settings के अंदर आपको specify करना पड़ता है, अगर यह defined है compiler की environment के अंदर, तो यह underscore unicode का macro जो है, वो भी define कर लेगा, इन दोनों में जो फरक है, वो हमने previously discuss किया हुआ है, इसके लावा, यहां पे वो default language जो है, वो भी set कर रहा है, यहां पे जुसने default language English set कर लिया है, और sub language जो है, वो US की English set कर दिया, तो यह सारा environment के बारे में information होगी, अब everything.h के अंदर आते हैं, everything.h के अंदर उसने क्या किया है कि environment.h को भी include कर लिया, windows.h जिसके अंदर हमारे सारे header फाइल बढ़े हुए, teachr.h जिसके अंदर हमारे generic functions पढ़े हुए, std.io क्योंकि हम command line के उपर काम कर रहे हैं तो हमें std की भी जूरूत पढ़ सकती है, standard lib को memory allocation के लिए headers जो हैं, अगर आगे हम देखेंगे हमें जूरूत पढ़ेगी, memory dynamically allocate करने के लिए, io input output operations के लिए, io.h, winsoc, जो windows के socket operations हैं, उनके लिए header files हैं, और spore.h, और process.h, process जब हम multi-tasking, जब हम multi-threading विए रहे करेंगे, तो वहां पर हमें process.h की भी जूरूत पढ़ेगी, तो यह सारे जो चीजें हैं, यह everything.h के अंदर define होगी हैं, अब आगे हमें किसी भी program के अंदर और कुछ भी define नहीं करना पढ़ेगा, आप अपने program के दर क्या include करेंगे, everything.h, और कुछ भी आपको include नहीं करना पढ़ेगा, अब आते हैं हम अपने error reporting function के ओपर, जो error reporting function है, उसका हमने नाम रखा है report error, जो report error है, इसके अंदर आप देख सकते हैं कि तीन parameter हैं, पहला parameter जो है, वो generic string है, उसका नाम हमने रखा है user message, यह वो message होगा कि user की दरफ से होगा, for example, user जो operation perform कर रहा है, वो files के उपर operation perform कर रहा है, अब वो एक file को नहीं process कर सका किसी error के वज़ए से, तो वो user अपना एक message देगा, जी cannot process files, आगे क्या वज़ा हुई, system में क्या error आया, वो हमने display करना है, वो हमने format करना है और हमने display करना है, इसके साथ दूसरा जो है, वो exit code है, और तीसरा एक boolean है, जो बता रहा है कि error print करना है, यह नहीं print करना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक और function के अंदर, एक LPV sys message, यह एक string define हुई भी है, यह generic string है, जो हमारा error message होगा, वो इस string के अंदर store होगा, हम यहाँ पर क्या कह रहे हैं, get last error किया, get last error, error num के अंदर हमने store कर लिया, अब अगर user ने कहा है, जो भी error message है, उसको print करो, हमने error message ले तो लिया है, लेकिन अगर वो कह रहा है कि साथ print भी करो, तो उस case के अंदर हम जो error code है, उसको format करेंगे, format करके एक string के अंदर जब आ जाएगा, तो उसको हम display भी करेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि format message का function यूज़ हो रहा है, इसके शुरू में कुछ flags हैं, यह flag तो फिलहल यह बता रहा है कि जो भी string होगी, उसके लिए buffer खुदी से यह allocate करे function, और system से message ले, जो इसकी detail है, इसके अंदर कौन-कौन से flags यूज़ होते हैं, वो आप MSDN के अंदर देख सकते हैं, error num जो है, यहाँ पर हमने code specify किया है, जो हमारे पास error code आई है, वो हमने err num जो है, वो हमने यहाँ पर code specify किया है, जो error code है, और इसी तरह make language ID, जो हमने language use कर रहे हैं, वो उसके लिए ID बनाएगा, क्यूंकि इसने क्या करना है, कि इस error num के against, इसने एक string में उसको translate करना है, error num जो है, वो just a number है, वहाँ से हमें नहीं पता लाग रहा, कि क्या error है, जब वो English के अंदर या किसी language के अंदर translate होगा, तब हमें पता चलेगा, humans जो है, वो string को understand कर सकते हैं, उस number को understand कर सकते हैं, तो यह formal message जो है, उस number के against, उसके लिए जो भी एक logical string बनती है, वो बनाएगा और वो किसमें मनाएगा, जो आप यहाँ पे language ID वगारा specify करेंगे, जिस किसी multiple languages के अंदर Windows काम कर सकती है, तो अगर English है तो English के accordingly आप इदर language ID specify करेंगे, तो इसकी मजीड detail आप MSDN के अंदर देखें, अब इस function ने, जब इसको translate करना है, तो कहां पर place करना है, वो आपका next parameter ह that is long pointer to v sys message, sys message के अंदर यह जो है, string place हो जाएगी, और यहाँ पर यह चेक कर रहा है कि जो आपके पास message आया है, क्या उसकी length 0 तो नहीं है, अगर उसकी length 0 नहीं है, तो फिर यह string को print कर देगा, otherwise जो string का code था, उसको यह print कर देगा, और फिर in the end, क्यूंके previously आपने देखा क memory allocate हुई थी, string को store करने के लिए, और उस memory का reference lpv sys message के अंदर था, तो अब अब programmer के उपर है, कि memory को de-allocate भी करें, तो यहाँ पर local free की मदब से आप उस memory को de-allocate कर रहे हैं, और exit code आप देख रहे हैं, इस greater than 0 तो process को exit आप कर जाएंगे,